I am AYUSHI PANDEY and मेरी ऑल इंडिया रैंक 448 है और ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था।
क्योंकि मैं यहाँ थी और आपने मुझे यहाँ पहुँचा दिया।
चलिए आज एक और बच्ची से मिलते हैं जिसकी रैंक है ऑल इंडिया 448 AYUSHI PANDEY, जिनको एनआईटी कुरुक्षेत्र अलॉट हुआ है। तो एनआई सबसे पहले एनआईटी कुरुक्षेत्र के लिए बेटा आपको congratulation.
Thank you so much sir.
और आयुषी जो है, है तो भोपाल से, पर कोविड के वजह से घर वालों ने चाहा कि नहीं क्लासरूम में ना जाए, तो इसने भोपाल में रहते हुए ऑनलाइन प्रिपरेशन करी और बीच बीच में यहाँ आ भी जाती थी सेंटर। तो आयुषी, आपका क्या एक्सपीरियंस रहा इस पूरी सक्सेस जर्नी का, मैं चाहूँगा आप डिटेल में बताएँ।
सर पहले तो मैं आपको बहुत बहुत ज़्यादा थैंक यू बोलना चाहूँगी क्योंकि ये सिर्फ आपकी वजह से पॉसिबल हुआ है। मुझे मतलब लिटरली जब मैंने स्टार्ट किया ना, मेरा ऐसा था कि 2020 में मैंने एग्ज़ाम दिए थे बीएससी के और मेरा कॉलेज था सत्य साई, जो कि पूरा सब जानते भोपाल में स्कूल है। तो मैंने स्टार्ट किया, फिर ऐसा हो गया था कि दिसंबर नवंबर में मेरा रिजल्ट आया था फाइनल ईयर का और मुझे मैं इतनी कंफ्यूज थी। पापा ने कहा कि भोपाल में प्राइवेट कॉलेजेस हैं, आप एक काम करो वहाँ से एडमिशन ले लो और एमसीए कर लो, आपको एमसीए करना ही है तो क्या मतलब एक साल बर्बाद होगा ऐसा वैसा। मैंने कहा पापा अभी नवंबर तक तो वैसे भी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ख़राब हो ही चुकी है कोरोना की वजह से, सब कुछ ऐसा हो गया था कि मतलब इतनी कंफ्यूज चल रही थी मैं, ऑलमोस्ट सब कुछ ऐसा हो गया था कि मतलब समझ में नहीं आ रहा था कि मैं करूँ क्या। और फिर कब एक पल के लिए ऐसा लग रहा था पापा भी सही कह रहे हैं, फिर एक पल के लिए ऐसा लग रहा था कि मतलब मैंने पहले के मॉक देखे, मैंने मतलब फाइनल ईयर के साथ नहीं दिया था NIMCET, बट मैंने पहले के ऐसे मॉक देखे तो मैंने कहा अगर ऐसा है तो मैं कर सकती हूँ। मतलब उसमें से ऑलमोस्ट मुझसे ऐसा हो रहा था कि मैथ्स के दस पंद्रह क्वेश्चन बन रहे थे और जो नहीं बन रहे थे उनके पीछे का मुझे कॉन्सेप्ट पता था कि हाँ ऐसा ऐसा हो सकता है, अगर मैं करने बैठूँगी तो कर लूँगी। तो मैं फिर मैंने सोचा कि हो सकता है कि मेरे को एक बार ट्राई करना चाहिए। तो आ, मैंने कहीं पे ऐसा पढ़ा था कि कभी-कभी लाइफ में ऐसा होता है कि अपने मन की सुननी चाहिए, अपने मन की करनी चाहिए, उससे आपको सेटिस्फेक्शन रहता है कि आपने किसी के और के प्रेशर में आके कुछ गलत नहीं किया, जो डिसीजन था वो आपका था। तो फिर मैंने बहुत ऐसे सोचा कि क्या करूँ, कोचिंग का कुछ आइडिया नहीं, कोई मतलब गाइडेंस नहीं। फिर कोरोना की वजह से तो कोचिंग्स भी सारी बंद ही थी। और भोपाल में मेरी एक फ्रेंड है, तो उसके आ, उसके हॉस्टल में सीनियर रहते थे, तो उन्होंने इम्पेटस से ही किया और उनकी बहुत अच्छी रैंक आई थी। उनका शायद एमडी नरुल ऐसा कुछ नाम था, तो उनकी बहुत अच्छी रैंक आई थी। तो फिर उन्होंने, मेरी फ्रेंड ने उनके बारे में मुझे बताया कि कोचिंग बहुत अच्छी है, सर बहुत अच्छे हैं, तो आप एक बार ज्वाइन करने की कोशिश करो। तो फिर मैंने पापा से बात की, मैंने कहा कि पापा मुझे ऐसा है कि कोचिंग ज्वाइन करनी है। पापा ने बोला कि कोरोना है और एक्चुअली मेरे पापा को वायरल निमोनिया हुआ था, तो उसके कारण हम लोग ज़्यादा मतलब ऐसे बाहर बाहर जा नहीं सकते थे। तो फिर आ, पापा ने कहा कि ऐसे बाहर जाना तो पॉसिबल है नहीं, तो मैंने फिर देखा कि ऑनलाइन कोर्स भी हम ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर पापा ने कहा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन तो कर लोगी, पर ऑनलाइन में ऐसी क्या पढ़ाई होती है, कुछ भी पढ़ाई नहीं होती है, कोई प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलेगा, ऐसा वैसा। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बोली मुझे कि नहीं हो पाएगा, कैसे करोगी, सर तो सामने रहेंगे नहीं, तुम्हें कुछ पता भी नहीं है कि क्या करना है आगे, कहाँ जाना है, कुछ भी नहीं। पर ऐसा हुआ जब मैं सर से बात करती थी, मैंने इनको एक दिन कॉल किया, मैंने कहा सर ऐसा ऐसा है। तो सर ने कहा कि आप कर लोगे, बस आपको एक शेड्यूल फॉलो करना है, जैसा जैसा मैं बोल रहा हूँ आपको वैसा वैसा करना है। तो फिर आ, मैंने चालू किया क्लासेस। मैं क्लासेस में रेगुलर थी, मतलब अगर प्रतीक सर ने कहा है कि आपको इतने बजे उठना है तो उतने बजे, पहले आठ बजे क्लास होती थी प्रतीक सर की, तो उतने बजे उठना है और उतने बजे पढ़ना है। मैं आठ बजे से पढ़ती थी, आठ बजे सर की क्लास होती थी, वो दस बजे तक चलती थी। उसके बाद मुझे कुछ नहीं करना था। सर कहते थे प्रॉपर रेडी होकर आपको बैठ के पढ़ना है टेबल कुर्सी पर। तो मैं एकदम नहा धोकर अच्छे से प्रॉपर कपड़े पहनकर बैठती थी। फिर शाम को सर की साढ़े चार बजे से क्लास होती थी, तब तक मैं कंटिन्यूअसली पढ़ती रहती थी। फिर आ, ऐसा होता था कि मैं ना बहुत स्लीपी टाइप की हूँ, मतलब मुझे ऐसा है कि हर मुझे सोना बहुत पसंद है, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि मैं सोती रहूँ सोती रहूँ सोती रहूँ। और अब तो खाने से भी प्यार हो गया है, एंजाइटी में भी मैं खाती पीती रहती हूँ और सोती रहती हूँ, मतलब ऐसा है। तो आ, मैं ना कभी कभी क्या होता था, ऐसे प्रतीक सर की सुबह सुबह क्लास चल रही है और मैं सो रही हूँ, ऐसे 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 मेरे को ना ऐसी नींद टाइप की आती है। फिर ना एक कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ था, शायद सौरभ सर ने आ, सेशन लिया था, तो उसके बाद से मेरा जो हृदय परिवर्तित हुआ है <laughs> तो उसके बाद से मेरा ऐसा हृदय परिवर्तन हुआ कि मैंने मतलब मैंने कहा कि बहुत सारी चीजें मेरे दिमाग में चल रही थी। पहली फैमिली ने कहा था प्राइवेट कॉलेज से कर लो, ठीक है वो, और इतने ताने इतने ताने पड़ते हैं, इतने ताने पड़ते हैं लोगों के। जब आपके मतलब पेरेंट्स रहते हैं और आपकी फैमिली से कोई भी ऐसे बाहर निकला नहीं होता है, सब वही बीएससी एमए मतलब ऐसे सब रहते हैं, तो जो रिश्तेदार होते हैं ना वो मतलब ऐसा होता है कि आपका लाइक खून चूसने के कि आपके बच्चे कुछ नहीं है, तो पापा भी वही ताने देते रहते थे कि मतलब कुछ नहीं होगा, क्या होगा तुम लोगों का, ऐसा वैसा फलाना ठिमकाना सब चालू कर देते थे। तो <laughs> मैंने कहा कि अब तो कुछ करना पड़ेगा क्योंकि मैं नहीं सुन सकती। और मुझे फिर ना जब मैंने वो सेशन अटेंड किया उसके बाद मुझे पता चला कि मैं कर सकती हूँ, सब कर सकती हूँ। मुझे ना बस एक प्रॉपर टाइम टेबल चाहिए, जो कि मैं नींद आलसी हूँ। सर ने कहा है एक बात कि जो आलसी होता है ना वो अपने ईजीएस्ट वे निकाल लेता है काम करने के। तो मैं क्या करती थी, मैं एक घंटा दिन में सो लेती थी, फिर पढ़ती थी, फिर एक घंटा सो लेती थी, पढ़ती थी। फिर रात में मेरी आदत है उल्लुओं की तरह जागने की, तो पूरी रात मुझे मतलब तीन बजे तक मैं रात में पढ़ती थी। मेरी ग्रैंड मदर मेरे साथ सोती थी, मतलब वो बाजू में सोती थी, मैं टेबल पे पढ़ती थी। तो अब ऐसा हो गया कि उन्होंने ना चालू कर दिया चर्चाएं करना कि लड़की रात रात भर पढ़ती है। एक्सपेक्टेशन रिश्तेदारों की बढ़ गई, एक्सपेक्टेशन रिश्तेदारों की बढ़ गई कि लड़की रात रात भर जग के कर रही है, मतलब फोड़ने वाली है। मेरे को फोन आने लग गए कि मतलब अब तो आपका सिलेक्शन पक्का है, अब तो आपका ऐसा हो गया। तो उससे क्या हुआ ना, मुझे फिर समझ में आ गया, नहीं आयुषी अब तो आपको करना ही पड़ेगा, अब तो आपको प्रूफ करना ही है अपने आप को, आप दुनिया जाए भाड़ में, अब तो करना ही है। और सर मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब मैं एग्जाम देने बैठी उसके दो घंटे दो, दो घंटे पहले हमारे पास टाइम रहता है कि बैठना रहता है, तो मुझे सर की बातें दिमाग में घूम रही थी इस प्रकार से कि या तो करना है या तो नहीं। अगर पे, पेपर टफ नहीं आता, पेपर इजी आता है या लेंदी आता है, ऐसा सर ने बोला है। हाँ लेंदी आएगा तो आपको आ, आपको टाइम बचाना है, और इजी आता है तो आपको एक्यूरेसी मेंटेन करके रखनी है। मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था, बस चल रहा था चल रहा था। पहला क्वेश्चन था टेन वाला था, वो मैंने किया। मैंने कहा पहले मैं ना इक्वल टू वन लगा रही थी उसका, मैंने कुछ कुछ वैल्यू रख के देखा, मैंने कहा चलो इक्वल टू वन लगा देती हूँ, क्योंकि एकदम से मैं ऐसे हाइपर हो गई थी ना वो क्वेश्चन देखकर। फिर मैंने कहा नहीं मैं बैठती हूँ, और मेरे आजू बाजू दोनों जगह इम्पीटस के बैठे थे बच्चे, क्योंकि मैं बातों से समझ रही थी उनकी, जो सर ने कल बातें करी हैं वो लोग आज बातें कर रहे हैं, तो मैं समझ रही थी। मैंने कहा चलो सब अपने ही है तो कर देते हैं। तो फिर उसके बाद मैंने चालू किया पेपर लेना, एक के बाद एक के बाद एक के बाद क्वेश्चन बना। एक्यूरेसी मेंटेन रखनी थी, मैंने सोच लिया था कि नहीं गलत नहीं करने। एक दिन पहले ही मैं दो तीन दिन पहले ही मेरे मॉक में आ, दस गलत हो गए थे, मैथ्स के क्वेश्चन टेन रॉन्ग हो गए थे। मैंने सर को बोला तो सर ने बोला कि आ, आप ना एक काम करो, जितने बन रहे हैं उनको टाइम दो, क्वेश्चन को टाइम दो, सर ने बोला। मैंने क्वेश्चन को टाइम दिया, ठीक है। फिर मैंने कहा एक्यूरेसी चाहिए चाहिए चाहिए, तो मैंने एकदम प्रॉपर टाइम दे दे के क्वेश्चन किए और मेरे सिर्फ पांच रॉन्ग हुए थे, अटेम्प्ट्स कम थे मैं मानती हूँ, बट रॉन्ग सिर्फ मेरे फाइव हुए। तो फिर मैंने कहा कि ठीक है। फिर जब मैं पेपर देकर आई तो मेरे को लगा था कि मेरा पेपर अच्छा हुआ है। फिर सर का सेशन था तुरंत बाद, मैंने कहा पेपर तो इजी आया था, ऐसा कोई टफ नहीं था। तो फिर सर का सेशन था, सब बोल रहे टफ पेपर है टफ पेपर है। फिर मैंने कहा मेरे को तो इजी टाइप का लग रहा था पेपर, ऐसा कुछ टफ था लगा नहीं। फिर ऐसा लगा मुझे कि पता नहीं शायद मैंने कुछ रॉन्ग तो नहीं कर दिया ज़्यादा, इतनी टेंशन इतनी टेंशन। फिर बड़ी मुश्किल से जब आंसर की आई तब थोड़ा सेटिस्फेक्शन मिला। फिर मुझे कोई आइडिया नहीं था मुझे कुछ मिलने वाला है क्या नहीं मिलने वाला है। मैंने सब कुछ छोड़ दिया, मैंने कोई और एग्ज़ाम का भरा भी नहीं था, मुझे करना तो यही था। मैं सोच के बैठी थी कि मुझे जाना है तो अगर एनआईटी में ही जाऊंगी, अदरवाइज नहीं जाऊंगी। हैदराबाद यूनिवर्सिटी का मैंने फॉर्म भरा है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। और सबसे इम्पोर्टेंट रोल तो ये था कि मेरी मतलब रिश्तेदारों के तानों से सुन बिना सुने मेरे घर वालों ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। मतलब कोई कुछ भी बोलता रहे, स्टिल अभी भी वो सपोर्ट कर रहे हैं और हमेशा करते रहेंगे। और शरद सर का तो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहा है, क्योंकि मेरे जैसे लोगों के पास होता है कि फ्रेंड सर्कल होता है, यहाँ कोचिंग में भी मतलब ऐसा होता है कि दोस्तों के साथ बात कर सकते हैं या किसी के साथ बात कर सकते हैं, या फिर साथ में दो लोग मतलब ग्रुप स्टडी भी कर रहे हैं। बट मेरे साथ ऐसा था कि कोई भी नहीं था, मेरे आगे पीछे वालों को कुछ नॉलेज नहीं था इस बारे में, कुछ भी नहीं था। सिर्फ शरद सर ने सपोर्ट किया सब कुछ। मतलब ऑनलाइन स्टूडेंट होने के बाद भी उन्हें, मेरे को लगता नहीं उन्हें पता है कि मैं शायद तब मुझे पता, तब उनको पता था कि मैं भोपाल से ही हूँ, बट उन्होंने पूरा ऐसा ऐसा कभी नहीं होता था। मुझे लगता था पहले कि सर इग्नोर तो नहीं करेंगे क्योंकि मैं ऑनलाइन स्टूडेंट हूँ ऐसा वैसा, बट नहीं, सर ने फुल सपोर्ट किया, बिल्कुल क्लासरूम स्टूडेंट की तरह हम लोगों को भी ट्रीट किया है। और सर मैं बस ये कहना चाहूँगी आपकी वजह से मैं आई हूँ यहाँ तक, और मुझे लिटरली अभी भी विश्वास नहीं हो रहा। मुझे लग रहा था कि हज़ार हज़ार तो रैंक नहीं आ जाएगी मेरी, पता नहीं क्या है, बट सर आपके कारण और आपके मोटिवेशन गाइडेंस के कारण मैं यहाँ हूँ। Thank you so much sir.
Thank you बेटा आयुषी। और मैंने जो अभी आपकी बातें सुनी, जैसे आपने बोला ना, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। कई बच्चे जब ऑनलाइन ज्वाइन करते हैं या कई पेरेंट्स को डाउट रहता है कि ऑनलाइन में डाउट कैसे सॉल्व होंगे, क्लास होगी कि नहीं, एक बार ज्वाइन कर लिया तो भूल जाओगे। और मैं हर बच्चे को ये बोलता हूँ कि ऑनलाइन ज्वाइन कर लो, जो डाउट है ना वो अपने आप ही खत्म हो जाएंगे। डाउट जब तक है जब तक ऑनलाइन ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि Impetus Gurukul का ऑनलाइन क्लास कोई नॉर्मल क्लास नहीं है, वो आप बच्चों के साथ अटेंड करते हो और मेरा ध्यान रहता है। और देखो आपको उसका फायदा मिला तो उसका आपको फायदा भी मिला।
सर, पूरा
और ये सबसे अच्छी बात जो आपने बोली, कई बार क्या होता है, जैसे हमें अगर मान लीजिए हमारे ऊपर प्रेशर है, कई प्रेशर पॉजिटिव होते हैं, ये पॉजिटिव प्रेशर था कि आपको ये चिंता थी कि कहीं रिलेटिव कुछ ना बोले, तो इसमें कोई नुकसान नहीं है। और गर्ल्स के ऊपर तो बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ड्रॉप दिलवा दिया और अच्छा नहीं हुआ तो रिलेटिव बोलता है अब इसकी शादी कर दो, तीन साल बाद ये एमसीए करेगी और इतना लंबा समय है, आप कहाँ लगे हो। तो ये गर्ल्स के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ, गर्ल्स को बहुत ध्यान रखना चाहिए कि वो अच्छा कर लें समय रहते हुए। अब जैसे आपको आज एनआईटी मिल गया, अब आप तीन साल एनआईटी जाके पढ़ोगे, फिर दो तीन साल जॉब करोगे, अब सारी प्रॉब्लम्स खत्म। तो एक अच्छा डिसीजन लाइफ को चेंज कर देता है, इंटायर लाइफ को, और वो आपने किया, तो इसके लिए आपको बहुत सारी बधाई and once again congratulation, all the best.
Thank you so much sir.